ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शुभ्रा भट्टाचार्य। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रदेश में कल से शुरू होगी समर्थन मूल्य पर धान खरीदी, ढाई हजार से अधिक उपार्जन केंद्र बनाए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बिलासपुर सहित देशभर के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर भारतीय जन औषधि केंद्रों का किया शुभारंभ। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में आज जशपुर में निकाली गई माटी के वीर पदयात्रा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया और मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी हुए शामिल। और रायपुर नगर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव के तहत आज हुआ मतदान, तेईस नवंबर को होगी मतगणना। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश में कल चौदह नवंबर से समर्थन मूल्य पर धान खरीदी शुरू होगी। धान खरीदी की तैयारी की समीक्षा करने खाद्य मंत्री दयालदास बघेल ने रायपुर में राज्य स्तरीय अधिकारियों की बैठक ली। खाद्य मंत्री ने बताया कि इस खरीफ सीजन के लिए प्रदेश में पंजीकृत किसानों की संख्या सत्ताईस लाख से अधिक है। श्री बघेल ने बताया कि सभी उपार्जन केंद्रों में बायोमेट्रिक डिवाइस के माध्यम से उपार्जन की व्यवस्था की गई है। आकाशवाणी समाचार से बात करते हुए खाद्य, नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता संरक्षण विभाग के सचिव अनबलगन पी ने बताया कि राज्य में दो हजार सात सौ से अधिक उपार्जन केंद्रों में किसानों से समर्थन मूल्य पर धान की खरीदी की जाएगी।
पूरे प्रदेश भर में सत्ताईस सौ उनतालीस धान उपार्जन केन्द्रों को स्थापित किया गया है। ये लगभग हर तीन से चार पंचायतों के बीच में एक उपार्जन केन्द्र के तौर पर ये काम करेंगे। सरकार ने ये तय किया है प्रत्येक उपार्जन केन्द्र में इलेक्ट्रॉनिक तौल मशीन्स का व्यवस्था अनिवार्य किया गया है ताकि किसानों को उत्पाद का सही नाप तोल हो और उतना ही मात्रा का वो क्रय करें।
किसानों को धान बेचने संबंधी शिकायत और निवारण के लिए हेल्पलाइन नंबर शून्य सात सात एक दो चार दो पांच चार छह तीन जारी किया गया है। अन्य राज्यों से धान की आवक रोकने के लिए राज्य के सीमावर्ती क्षेत्रों में विशेष निगरानी की व्यवस्था और चेक पोस्ट बनाए गए हैं। प्रदेश के किसानों से धान खरीदी इकतीस जनवरी तक की जाएगी। धान खरीदी शुरू होने से पहले एक दिन पहले प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों के प्रबंधकों और कर्मचारियों ने हड़ताल समाप्त कर दी है। समिति कर्मचारियों की पिछले छह वर्षों से लंबित वेतन वृद्धि की मांग को पंजीयक सहकारी संस्था ने मान लिया है और समिति कर्मचारियों के वेतन और भत्ते में 25 प्रतिशत की वृद्धि की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देशभर के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर 18 प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्रों का शुभारंभ किया। इनमें छत्तीसगढ़ का बिलासपुर स्टेशन भी शामिल है। प्रधानमंत्री ने बिहार के दरभंगा से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बारह हजार करोड़ रुपए से अधिक की अन्य विकासात्मक परियोजनाओं के साथ इन केंद्रों का उद्घाटन किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार देश में स्वास्थ्य ढांचे को मजबूत करने के लिए समग्र दृष्टिकोण के साथ काम कर रही है। उन्होंने कहा कि सरकार का ध्यान लोगों को किफायती और निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएं और दवाएं उपलब्ध कराना है।
बिलासपुर स्टेशन से रोजाना 130 यात्री ट्रेनें गुजरती हैं। बिलासपुर स्टेशन हावड़ा मुंबई रेल मार्ग पर स्थित है। इस स्टेशन में प्रतिदिन करीब एक लाख यात्रियों की आवाजाही होती है। स्टेशन परिसर में आज से शुरू हुए जन औषधि केंद्र में उच्च गुणवत्ता की दवाइयां जेनेरिक रूप में उपलब्ध होंगी, जो ब्रांडेड दवाइयों के मुकाबले 50 से 90 फीसदी तक कम कीमत पर मिलेंगी। रेलवे स्टेशन परिसर पर यह सुविधा उपलब्ध होने से यात्रियों के साथ साथ स्थानीय जनता को भी राहत मिलेगी, खासकर उन लोगों को जिनके पास दवाइयां खरीदने के लिए सीमित संसाधन हैं। विकल्प शुक्ला, आकाशवाणी समाचार, रायपुर।
भगवान बिरसा मुंडा की जयंती और जनजातीय गौरव दिवस के उपलक्ष्य में आज जशपुर में माटी के वीर नाम से पदयात्रा निकाली गई। इस पदयात्रा में केंद्रीय खेल, युवा कल्याण और श्रम मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया शामिल हुए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और राज्य मंत्रिमंडल के अन्य सदस्य भी उपस्थित थे। इस पदयात्रा का आयोजन माई भारत वॉलंटियर्स द्वारा किया गया। सात किलोमीटर लंबी इस पदयात्रा में करीब दस हजार से अधिक युवा शामिल हुए। ये पदयात्रा जशपुर के बालाछापर से शुरू होकर रणजीता स्टेडियम पर संपन्न हुई। पदयात्रा के शुभारंभ मौके पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मांडविया ने कहा कि देश, खासकर जनजातीय इलाकों के युवा, भगवान बिरसा मुंडा के जीवन से प्रेरणा लेकर विकसित भारत की संकल्पना को साकार करने में अपना योगदान दें। इस अवसर पर डॉक्टर मांडविया ने मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के आग्रह पर जशपुर नगर में सर्व सुविधायुक्त स्पोर्ट्स स्टेडियम निर्माण की घोषणा की।
इस क्षेत्र में एक अच्छा स्पोर्ट्स का स्टेडियम बनेगा, भारत सरकार की सहायता से बनेगा, ताकि इस क्षेत्र में जिस युवाओं में खेलने की स्किल है उसको उजागर करके स्पोर्ट्स के क्षेत्र में, वैश्विक क्षेत्र में हमारी उपस्थिति दर्ज करानी है। और 2036 में भारत में ओलंपिक का आयोजन करेंगे और उस वक्त जशपुर विस्तार की इस धरती से निकला हुआ कोई मेरा खिलाड़ी, मेरा स्पोर्ट्समैन खेलता हो, हम याद करेंगे इस स्टेडियम से निकला हुआ एक खिलाड़ी है जो देश का और ट्राइबल क्षेत्र का गौरव बढ़ा रहा हो।
वहीं मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा कि जनजातीय संस्कृति को बचाने की चिंता सनातन संस्कृति को बचाने की चिंता ही है और जनजातीय संस्कृति का गौरवगान दरअसल सनातन संस्कृति का गौरवगान ही है।
इस उपलक्ष्य में आज मैं भारत के वॉलंटियर्स जो जशपुर क्षेत्र के डेढ़ सौ कॉलेज के जो विद्यार्थी हैं वो मैं भारत के वॉलंटियर्स हैं, उन्होंने सात किलोमीटर की पदयात्रा आयोजित की थी, जिसमें पूरे जिले भर के और बाहर से भी लोग यहां पर शामिल हुए और अपेक्षा से ज्यादा ये पदयात्रा सफल रहा।
माटी के वीर पदयात्रा के शुभारंभ कार्यक्रम में भगवान बिरसा मुंडा के जीवन वृत्त पर आधारित वीडियो फिल्म का प्रदर्शन किया गया। कार्यक्रम में खेल सहित अन्य क्षेत्रों में उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल करने वाले जनजातीय युवाओं तथा माई भारत से जुड़े वॉलंटियर्स को सम्मानित भी किया गया। आयोजन स्थल पर जनजातीय नायकों की जीवन गाथा, जनजातीय संस्कृति और परंपराओं पर आधारित प्रदर्शनी लगाई गई।
माटी के वीर पदयात्रा का उद्देश्य आदिवासी समुदायों की सांस्कृतिक धरोहर और राष्ट्र निर्माण में उनके अमूल्य योगदान का सम्मान करना है। इस पदयात्रा के जरिए माय भारत यूथ वॉलंटियर्स ने आदिवासी विरासत की रक्षा करने और इन समुदायों के बीच सरकारी योजनाओं के प्रति जागरूकता लाने के अपने संकल्प का प्रदर्शन किया। इस आयोजन के जरिए जनजातीय विरासत और संस्कृति की गहन समझ को बढ़ावा देने के साथ ही सरकार के कल्याणकारी पहलों में आदिवासी समुदाय को सक्रिय रूप से शामिल करने का प्रयास किया गया। समाचार डेस्क, आकाशवाणी रायपुर।
प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। रायपुर नगर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव के लिए आज मतदान संपन्न हो गया है। सुबह सात बजे से शुरू हुआ मतदान शाम छह बजे तक चला। ताजा जानकारी के अनुसार इस उपचुनाव में करीब 50 प्रतिशत से अधिक लोगों ने वोट डाले हैं। हालांकि ये आंकड़े अभी अनंतिम हैं। पांच बजे तक मिले आंकड़ों के अनुसार छियालीस प्रतिशत से कुछ अधिक मतदान दर्ज किया गया था।
आज हुए मतदान के लिए दो सौ छियासठ पोलिंग बूथ बनाए गए थे। सभी मतदान केंद्रों में निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों के अनुसार समुचित व्यवस्थाएं की गई थी ताकि मतदाताओं को परेशानी न हो। इस विधानसभा क्षेत्र में करीब दो लाख इकहत्तर हजार मतदाता हैं। यहाँ महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों से अधिक है। आज हुए मतदान के बाद तीस उम्मीदवारों का भाग्य ईवीएम में कैद हो गया है। यहाँ मुख्य मुकाबला भाजपा प्रत्याशी सुनील सोनी और कांग्रेस प्रत्याशी आकाश शर्मा के बीच देखा गया। यह सीट पूर्व विधायक बृजमोहन अग्रवाल के लोकसभा के लिए चुने जाने पर खाली हुई थी। मैं अभिषेक कुमार, आकाशवाणी समाचार, रायपुर।
इस उपचुनाव के लिए मतगणना 23 नवंबर को होगी और इसी दिन परिणाम जारी कर दिए जाएंगे। और अब कुछ समाचार संक्षेप में। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ से आज नई दिल्ली में छत्तीसगढ़ के राज्यपाल रमेन डेका ने मुलाकात की। रायपुर के वरिष्ठ पत्रकार गोपाल वोरा के निधन पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की है। बर्खास्त आईपीएस अधिकारी जीपी सिंह के खिलाफ पिछली सरकार द्वारा दर्ज की गई तीनों एफआईआर को छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय ने रद्द कर दिया है। नवा रायपुर स्थित हिदायतुल्ला राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय द्वारा 16 नवंबर को साइबर कानून और महिलाएं एक महत्वपूर्ण विश्लेषण पर क्षेत्रीय परामर्श कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय रायपुर के क्षेत्रीय परिसर में वार्षिक उद्योग सर्वेक्षण में चयनित इकाइयों को अपनी विवरणियां स्वयं भरने के लिए प्रशिक्षित करने के उद्देश्य से एक दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला आयोजित की गई। रायपुर जिले के बरोंडा स्थित राष्ट्रीय जैविक स्ट्रेस प्रबंधन संस्थान द्वारा पशु विभाग के सहयोग से कल तिल्दा ब्लॉक के केवतारा गांव में एक दिवसीय पौधा और पशु स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया गया। जांजगीर की कांग्रेस पार्षद दुलौरिन चौरसिया अपने समर्थकों के साथ भाजपा में शामिल हो गई हैं। पूर्व नेता प्रतिपक्ष नारायण चंदेल ने उन्हें भाजपा की सदस्यता दिलाई।
प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने बिलासपुर के रहने वाले के के श्रीवास्तव के खिलाफ करीब 500 करोड़ रुपए का ठेका दिलवाने के नाम पर कथित रूप से की गई 15 करोड़ रुपए की ठगी के आरोप में पीएमएलए और एफईओए के तहत मामला दर्ज किया है। भिलाई इस्पात संयंत्र के ब्लास्ट फर्नेस में गैस लीक होने से तीन ठेका श्रमिक बेहोश हो गए हैं। तीनों का इलाज सेक्टर नौ अस्पताल में चल रहा है। दंतेवाड़ा जिला अस्पताल के चारों ऑपरेशन थिएटर को इन्फेक्शन की आशंका के चलते पैंतालीस दिनों के लिए बंद कर दिया गया है। पैंतालीस दिनों तक जिला अस्पताल में कोई भी सर्जरी नहीं होगी। और कोरबा जिले में कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत एक निर्माणाधीन भवन गिरने से दो मजदूर सहित तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। घायलों का अस्पताल में इलाज चल रहा है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश में कल से शुरू होगी समर्थन मूल्य पर धान खरीदी, ढाई हजार से अधिक उपार्जन केंद्र बनाए गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज बिलासपुर सहित देशभर के विभिन्न रेलवे स्टेशनों पर भारतीय जन औषधि केंद्रों का किया शुभारंभ। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती के उपलक्ष्य में आज जशपुर में निकाली गई माटी के वीर पदयात्रा। केंद्रीय मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया और मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय भी हुए शामिल। और रायपुर नगर दक्षिण विधानसभा उपचुनाव के तहत आज हुआ मतदान, तेईस नवंबर को होगी मतगणना। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।